दोस्तों अगर आप भी शब्मन गिल को शांदार खिलाडी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर किशेगा दोस्तों तीसरे टीटवंटी के लिए शब्मन गिल के साथ एहमदा पहुँची सारा तिंदुलकर इंटरनेट पर वारल हो रही सारा और शब्मन की तस्वीरें क्या सारा तिंदुलकर तीसरे टीटवंटी में शब्मन के लिए ज्यर करते हुए स्टेडियम में नजर आने वाली हैं क्या है पूरी खबर और कैसे सारा और शब्मन के रिष्टे की सचाई अब आ गई है सामने सब कुछ हम आपको अपनी इस वीडियो में दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है शब्मन गिल और दीपक हुड़ा में से सबसे बेहितरीन युवा बल्लेबास कौन है अपने जवाब कॉमेंट में जरूर बताइए दोस्तों हाली में भारत और न्यूजिलेंड के बीच वन डे सिरीज समाप्थुई थी जिसमें शुर्मन ने दोहरा शतक और एक शतक जड़कर इतिहास रचा था और उनकी वज़े से ही टीम इंडिया ने न्यूजिलेंड को 3-0 से बुरी तरीके से रौंध कर सिरीज पर खेली के पहले टी-20 में टीम इंडिया मेहज 21 रनों से न्यूजिलेंड हार गई जिसके बाद दूसरे टी-20 में वापसी करते हुए युवाज सितारों ने न्यूजिलेंड की धजिया उडा दी और सिरीज में एक-एक से बराबरी कर ली हलाकि मेहज 100 रन बनाने में भारती बल्लेबाजों को नाको चने जबाने पड़ गए एक समय तो ऐसा लग रहा था कि टीम इंडिया ये मुकाबला हार जाएगी लेकिन सूरिकुमार यादों ने भारती टीम को जीत दिलाकर सिरीज में बराबरी करवाई और भारत की लाज बचा ली जिसके बाद दोस्तों इंडिया के सबसे बड़े स्टेडियम नरेंद्रमोदी स्टेडियम में होने जा रहा है जिसके लिए पूरी टीम इंडिया एहमदाबाद भी पहुँच गई है लेकिन अब कुछे ऐसी तस्वीरे निकल कराई है जिस पर यकीन कर पाना और किसी के लिए बेहद मुश्किल ह गया है जेहां दोस्तों इंटरनेट की गलियारों में कई ऐसी खबरे और तस्वीरे वारल हो रही है जिसमें सारा तंदुलकर को एहमदाबाद में स्पॉट किया गया है इतना ही नहीं लोगों ने ये तक कहा कि गिल और सारा दोनों साथ में एहमदाबाद पहुँचे हैं ये खबर सामने आते ही पूरा इंटरनेट विवादो का खाड़ा बन गया हर तरफ केवल इन्हीं दोनों की बातें की जाने लगी यहां तक कि कुछ लोग तो ये भी मानते हैं कि सारा तंदुलकर और शुबमंगिल शादी भी कर लेंगे हला कि इस बारे में अब तक कोई भ सारा तंदुलकर क्या एक दूसरे को डेट कर रहे हैं हमें अपने जवाब गोमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शांदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजे हमारे योटूब चैनल को